हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Tim Ratan में। फ्रेंड, अगर आपने हाल ही में कोई नया YouTube channel create किया है तो आपको पता होना चाहिए कि YouTube में एक advancefeature setting होता है। अगर आप इस सेटिंग को इनेबल नहीं करते हैं तो आपका चैनल कभी भी मोनेटाइज नहीं होगा और आप अपने चैनल पर ज़्यादा वीडियो भी नहीं अपलोड कर पाएंगे, आप अपने चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग भी नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड, अगर आप इस advancefeature setting को इनेबल कर लेंगे तभी आपका चैनल मोनेटाइज होगा और आप अपने चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड कर पाएंगे, आप अपने चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग भी कर पाएंगे। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इस एडवांस फीचर्स को कैसे इनेबल किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पे गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च वाले आइकन में आपको YouTube स्टूडियो लिख के सर्च कर लेना है। YouTube स्टूडियो लिख के सर्च करने के बाद यहाँ पर सबसे फर्स्ट में आता है YouTube स्टूडियो। तो इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है साइन इन का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पास कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को आपको मिलेगा। तो यहाँ सबसे ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलता है थ्री डॉट का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलता है डेस्कटॉप साइट का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पास आपका YouTube channel कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, जैसे कि लैपटॉप कंप्यूटर में ओपन होता है। तो यहाँ पर सबसे नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग का, जिस पे आपको क्लिक कर लेना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेकंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है चैनल का, जिस पे आपको क्लिक करना है। चैनल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ऑप्शन आता है बेसिक इन्फॉर्मेशन का, फिर एडवांस सेटिंग का, फिर फीचर्स एलिजिबिलिटी का। तो हमें एडवांस फीचर्स को इनेबल करना है, तो इसके लिए आपको फीचर्स एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना है। फीचर्स एलिजिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पास तीसरे नंबर पर आ जाता है एडवांस फीचर, जो कि हमें इनेबल करना है। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको इसके सामने एलिजिबल लिखा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पास आप देख सकते हैं कि एडवांस फीचर्स में क्या-क्या फीचर्स आपको मिलेंगे। तो एडवांस फीचर्स में आपको डेली ज़्यादा लाइव स्ट्रीमिंग करने का ऑप्शन मिलता है, डेली आपको ज़्यादा वीडियो अपलोड करने का ऑप्शन मिलता है, डेली आपको ज़्यादा शॉर्ट वीडियो अपलोड करने का ऑप्शन मिलता है और आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर करने का ऑप्शन मिलता है।
यानी कि आप अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप अपने फेसबुक आईडी या फिर इंस्टाग्राम आईडी का लिंक शेयर कर सकते हैं। और यहाँ पर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब आप Advancefeatures को इनेबल कर लेंगे तभी आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस Advancefeatures को इनेबल करने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होती है, तो इसके लिए दो चीज़ की रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होती है। ये सबसे पहला है इंटरमीडिएट फीचर्स इनेबल होना चाहिए। यहाँ पास जो ये सेकेंड नंबर पे है कि इंटरमीडिएट फीचर्स ये आपका इनेबल होना चाहिए। फ्रेंड, अगर आपको नहीं पता कि इंटरमीडिएट फीचर्स को कैसे इनेबल किया जाता है तो इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, जो कि मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक शेयर कर दूंगा, जहां से आप जाके चेक कर सकते हैं कि इंटरमीडिएट फीचर्स को कैसे इनेबल किया जाता है। उसके अलावा यहाँ पास दू, दूसरा जो रिक्वायरमेंट होता है वो है वीडियो वेरिफिकेशन या फिर वैलिड आईडी, जैसे कि पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस के द्वारा आप इसे वेरीफाई करके आप Advancefeatures को इनेबल कर सकते हैं। तो इस Advancefeatures को इनेबल करने के लिए आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलता है एक्सेस फीचर्स का, जिस पे आपको क्लिक कर लेना है। एक्सेस फीचर्स पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पास वेरिफिकेशन के लिए तीन ऑप्शन मिलते हैं। यूज वीडियो वेरिफिकेशन, यानी कि आप वीडियो कॉल के द्वारा आप इसे वेरीफाई कर सकते हैं, या फिर दूसरा नंबर आता है योर वैलिड आईडी, पासपोर्ट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस के द्वारा भी आप इसे वेरीफाई कर सकते हैं। और तीसरा है कि बिल्ड चैनल हिस्ट्री, इसके द्वारा भी आप इसे वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पास आपको सबसे इजी जो पड़ेगा वो है यूज वीडियो वेरिफिकेशन, तो इस पर आप क्लिक करके इसे वेरीफाई आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए हम यूज वीडियो वेरिफिकेशन पे क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पास नीचे में ऑप्शन मिल जाता है नेक्स्ट का, तो हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पास आपको गेट ईमेल पे क्लिक कर देना है, जहाँ पास वीडियो वेरिफिकेशन के लिए आपको लिंक भेजा जाएगा। तो हम गेट ईमेल पे क्लिक कर देते हैं। गेट ईमेल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पास आपको डन पे क्लिक कर देना है। डन पे क्लिक करने के बाद अब आपको जीमेल में जाके वहाँ लिंक को चेक करना है। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि हमारा ईमेल आ गया है। तो यहाँ पास आपको स्टार्ट वेरिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट वेरिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पास आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पास आपको अलाउ पे टिक लगा लेना है। अलाउ पे टिक लगाने के बाद यहाँ पास I agree पे आपको क्लिक कर देना है। I agree पे क्लिक करने के बाद यहाँ पास आप देख सकते हैं कि बहुत सारे कुछ गाइडलाइंस हैं जिसे हमको फॉलो करना है। इसके बाद यहाँ पास हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद हमें अलाउ पे क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पास आप देख सकते हैं कि हमारा फेस वेरिफिकेशन हो रहा है। तो इस तरह से हमें अपने फेस को पूरे सर्कल के अंदर ही रखना है।
फेस वेरिफिकेशन होने के बाद अब हमारा वीडियो जो है वो अपलोड हो रहा है।
तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा वीडियो वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे लिखा हुआ है कि 24 आवर लगेंगे इसे रिव्यू होने में, यानी कि एक दिन का समय इसमें रिव्यू होने में लगता है, इसे डन होने में। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड एंड फैमिली में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।